हेलो फ्रेंड्स, मैं सुनीता सिंह और स्वागत है आपका Payas Kitchen में। फ्रेंड्स, आज मैं बना रही हूँ एकदम सॉफ्ट स्पॉन्जी ढोकला, जैसा कि हम बाज़ार से लाते हैं। मैक्सिमम लोगों की शिकायत होती है कि घर में बाज़ार जैसा ढोकला नहीं बनता, तो ढोक या तो ढोकला डेंस हो जाता है या perfect जाली नहीं बनती या फिर बीच में से कच्चा रह जाता है। लेकिन आज मैं जो आपको तरीका बताऊंगी ना, उससे आपका ढोकला एकदम perfect मार्केट जैसा बनेगा। बस आपको करना क्या है, छोटी से छोटी टिप्स को ध्यान से सुनना है, जिसके लिए आपको वीडियो को बिना स्किप किए पूरा देखना पड़ेगा। तो शुरू करते हैं ढोकला बनाना। ढोकला बनाने के लिए सबसे पहले मेज़रमेंट का हमें बहुत ध्यान रखना पड़ेगा। तो यहाँ मैंने एक टीस्पून लिया है सिट्रिक एसिड। आप सिट्रिक एसिड का ही यूज़ करें, इसकी जगह आप इनो का बिल्कुल यूज़ ना करें। सिट्रिक एसिड से ढोकला बहुत अच्छा स्पॉन्जी और बाजार जैसा बनता है। अब यहाँ पे लिया है मैंने तीन टेबल स्पून शुगर और हाफ टेबल स्पून सॉल्ट। इसमें मैंने मिक्स किया है एक कप पानी। ये जो मेजरिंग कप आते हैं ये सारा मैं उसी के अकॉर्डिंग बता बता रही हूँ। अब हैंड विस्कर के हेल्प से हम इन सबको जब तक मिलाएंगे जब तक ये सारी चीज़ें घुल नहीं जाती हैं। अब मैं इसमें ऑयल डालना भूल गई थी। अगर आपके पास मूंगफली का तेल है तो आप उसका यूज़ करें, लेकिन मैं यहाँ पर मेरे पास मूंगफली का तेल नहीं है तो इसलिए मैंने यहाँ पर दो टेबलस्पून सरसों का तेल लिया है। तेल डालना बहुत ज़रूरी है। आप तेल की जगह रिफाइंड ऑयल का भी यूज़ कर सकते हैं। बेसन का ढोकला क्या होता है, बहुत रूखा रूखा बनता है जो गले में अटकता है, इसलिए अगर हम ऑयल डालेंगे तो जो ये बहुत मॉइस्ट ढोकला बनेगा। अब हमने देखिए, मैंने यहाँ पे मेज़रमेंट करके दिखला रही हूँ कि एकदम फ्लैट हमें इसमें मेज़रमेंट लेना है। ये नहीं है कि हम कप को ओवर कर दें या दबा दबा के भर दें, ऐसा हमें बिल्कुल नहीं करना है। तो यहाँ पे मैंने दो कप फाइन वाला बेसन लिया है। ये एक दूसरी टिप है कि हमें फाइन बेसन, बिल्कुल बारीक वाला बेसन लेना है, मोटा वाला बिल्कुल नहीं लेना है। तीसरी टिप्स ये है कि हमें बेसन को छानना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि बेसन पड़ा पड़ा एकदम एकदम सख्त हो जाता है, लेकिन जब इसको हम छानेंगे ना तो इसमें एयर आ जाएगी और ये बहुत हल्का और फूला फूला हो जाएगा। अब क्या करना है हमें, इन सारी चीज़ों को हैंड विस्कर के यूज़ से बहुत अच्छी तरह से मिलाना है। देखिए इस तरह से। और ध्यान रखना है कि हमें विस्कर सिर्फ एक ही साइड को चलाना है, यानी कि ये नहीं कि एक एक बार हम इसको क्लॉकवाइज घुमा रहे हैं और एक बार एंटी क्लॉकवाइज। हमें सिर्फ एक ही साइड को विस्कर चलाना है। जब ये बिल्कुल बहुत अच्छी तरह से मिक्स हो जाएगा तब इसे हम रख देंगे 10 मिनट के लिए रेस्ट पे। तो रेस्ट पे रखना बहुत ज़रूरी है। आप 10 से 15 मिनट तो रख सकते हैं, लेकिन इसे कम ना रखें।
चलिए अब तैयारी कर लेते हैं तब तक। तो जिस टिन में हम ढोकला को तैयार करेंगे, उस टिन को हम ऑयल कर लेंगे ताकि ढोकला उसमें चिपके ना। यहाँ मैंने एक भगोना लिया है बड़ा, उसमें मैंने लगभग दो गिलास पानी डाल दिया है और बीच में एक कटोरी को रख दिया है। कटोरी की जगह अगर आपके पास मोल्ड हो या रिंग हो, आप उसको भी रख सकते हैं। तो जब पानी में बॉयल आ जाएगा, तब हमें क्या करना है कि देखिए, इस तरह से मेज़रमेंट करना है। बिल्कुल फ्लैट, जो टेबल स्पून है या टी स्पून है, उसको उंगली से या किसी भी चीज़ से चला कर देख लेंगे। तो जो हमारा इसमें सोडा है वो ना तो बाहर निकले ना अंदर रहे। तो हमने क्या किया है, एक टीस्पून खाने का सोडा लिया है और उसको डाल दिया है। सोडे के ऊपर हमने डाला है दो टेबल स्पून पानी ताकि अच्छी तरह से बेसन में मिक्स हो जाए। और इसको देखिए आप, कलर एकदम चेंज हो गया है, बेसन कितना हल्का सा और एकदम फ्लफी फ्लफी लग रहा है। इसके अंदर बहुत सारे एयर बबल्स बन गए हैं। तो देखिए सोडा ने अपना काम करना शुरू कर दिया है। तो इसकी आप कंसिस्टेंसी देख सकते हैं कितनी अच्छी है। बिल्कुल यही कंसिस्टेंसी चाहिए, इसलिए हमें बेसन और पानी का जो रेशियो है वो एकदम ध्यान में रखना है। तो यहाँ पे हमने दो कप लिया है बेसन और एक कप पानी। इससे ज़्यादा पानी बिल्कुल ना डालें, वरना तो आपका ढोकला बिल्कुल भी सही नहीं बनेगा। जैसे पानी में बॉईल आ जाता है, हम फटाफट से टिन को रख देते हैं भगोने में और इसको बंद कर देते हैं। और अगला टिप्स ये है कि हम जल्दबाजी ना करें ये देखने में कि हमारा ढोकला फूल रहा है या ना फूल रहा है। तो इसे बीच में बिल्कुल भी खोल के नहीं देखना है 20 मिनट से पहले। 20 मिनट के बाद यहाँ देखिए ये ढोकला बिल्कुल बनकर तैयार है। इसे हम कैसे चेक करेंगे? हमने एक नाइफ़ लिया, इसको इसके इंसर्ट करके देखा है, हमारा नाइफ़ एकदम क्लीन निकला है। तो इससे पता लगता है कि हमारा ढोकला एकदम बनकर रेडी हो गया है। तो 10 मिनट के बाद आ, हम इसको देखते हैं कि देखिए जो किनारे हैं ढोकले ने किनारों को एकदम छोड़ दिया है, यानी कि हमारा ढोकला एकदम perfect बन गया है। फिर भी हम चाकू की सहायता से चारों तरफ से इसको लूज़ कर लेंगे और इसको किसी थाली में, प्लेट पे या फिर चॉपिंग बोर्ड पे इस तरह से पलट के निकाल लेंगे। बहुत ईज़िली से ये डिमोल्ड हो जाता है। अब आप देख सकते हैं कि ढोकला का जो स्पॉन्ज है, जाली है, कितनी अच्छी बनी है। है ना एकदम मार्केट स्टाइल? बहुत ही अच्छा ढोकला बना है, एकदम सॉफ्ट है। चलिए इसको कटिंग कर लेते हैं। आप अपने हिसाब से इसकी कटिंग कर सकते हैं, आपको जैसे भी इसके पीस बनाने हैं। तो मैं इसको यहाँ केक की तरह काट रही हूँ ट्रायंगल शेप में, क्योंकि जो मैंने ढोकला बनाया है वो राउंड टिन में बनाया था। अगर मैं इसके स्क्वायर पीस बनाऊँगी तो हमारा जो ढोकला है वो काफ़ी वेस्ट हो जाएगा। अब आप देख सकते हैं कि कितनी अच्छी जाली बनी है और इस कितना स्पॉन्जी है, एकदम स्पंज की तरह दब रहा है और वापस उसी फॉर्म में आ जा रहा है। तो इस तरह आप घर में ढोकला बना सकते हैं। और अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करना। अगर आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन का बटन प्रेस कर दें ताकि मेरी सारी वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक जल्द से जल्द पहुंच सकें। अब बना लेते हैं हम इसका तड़का। तो तड़का बनाने के लिए मैंने एक बड़ा चम्मच लिया है सरसों का तेल। आप सरसों के तेल की जगह रिफाइंड ऑयल या मूंगफली का तेल भी ले सकते हैं। साथ में मैंने इसमें डाल दी है एक टीस्पून राई, पाँच हरी मिर्च को लंबा लंबा काट के डाला है और पाँच छः कड़ी के पत्ते डाल दिए हैं। कड़ी पत्ता ज़्यादा ना डालें इससे, वरना तो उसका फ्लेवर ज़्यादा तेज़ आने लगता है। अब मैंने यहाँ पर तीन बड़े चम्मच चीनी के मिक्स किए हैं और एक बड़ा चम्मच नींबू का रस, जिससे इसमें खट्टा मीठा टेस्ट आएगा। तो यह हमारा तड़का बनकर तैयार हो गया है। जब पानी, ये जो तड़का है जब हल्का सा ठंडा हो जाए, यानी कि हमें उबलता हुआ पानी हमें ढोकले के ऊपर नहीं डालना है, वरना तो सारा जो ढोकला है वो फैल जाएगा। तो उसको थोड़ा सा ठंडा कर लें। जब हल्का सा गर्म रहे तभी इस पानी को इस ढोकले के ऊपर पोर करें। तो यहाँ देखिए कितना अच्छा ढोकला बनकर तैयार हुआ है। और अब इसके ऊपर हम डाल देते हैं फ्रेश हरा धनिया काट कर। अगर आप नारियल डालना चाहते हैं तो इसके ऊपर ताज़ा नारियल भी कस कर डाल सकते हैं।
यहाँ ढोकला बनकर एकदम तैयार हो चुका है। आप देख सकते हैं कि हमारा ढोकला कितना जूसी स्पॉन्जी बना है। आप भी इस तरह से अपने घर में ढोकला ज़रूर बनाइए, आपके घर में सभी को बहुत पसंद आएगा। और कमेंट्स में लिखकर बताइए कि मेरी रेसिपी आपको कैसी लगी है। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, हैप्पी कुकिंग।